हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। और आज देखिए हम कटहल का दम कटहल बनाए हैं। बहुत ही tasty और ग्रेवी वाला। सूखा ही है, ज़्यादा ग्रेवी नहीं है, फिर भी बहुत tasty है, बहुत अच्छा है। आप लोग इसका Recipe एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चलिए इसका Recipe हम आप लोगों को बताते हैं। ये कटहल के तो कई तरीक़ा से लोग बनाता है ना, पर ये वाला तरीका आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार। चलिए मज़ेदार Recipe ट्राई करिए। इसके लिए हमने आधा के जी ये कटहल को कट करके और दो सीटी में बॉयल करके रखा है। और देखिए ये कितनी सॉफ्ट और अच्छे दिख रहे हैं कटहल, बहुत ही अच्छे है। कटहल की भी क्वालिटी भी होती है जो देखने में भी अच्छे होते हैं। और हम थोड़ा कटहल में आलू डालना भी पसंद करते हैं, तो थोड़ी सी दो चार आलू रखें। और ये एक प्याज, बड़ा साइज़ का एक प्याज कट करके रखे हैं। और ये बड़ा साइज़ एक लहसुन को छील के और इसको कूट के रखा है। और ये अदरक को भी थोड़ा सा अलग कूट के रखा, आप चाहिए तो दोनों एक साथ कूट के रखें। हाँ, और ये थोड़ी सी हरी मिर्च रखा है, आपके पास सूखा मिर्च है तो आप सूखा मिर्च भी रखें। और ये दो पत्ते तेज़ पत्ते हैं। और ये थोड़ी सी हमने ना खड़ा गरम मसाला रखा है तड़के में डालने के लिए, क्योंकि ना उसमें ऐसे टेस्ट डालने से अच्छा लगता है। और एक बड़ा साइज़ प्याज को हमने पीसा है और एक बड़ा साइज़ टमाटर को भी हमने पीस दिया। ये थोड़ी सी हम पाउडर मसाला लिए हैं, इसमें थोड़ी जीरा एक चम्मच और एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच ये गरम मसाला और एक चम्मच धनिया पाउडर। और ये हमने ना कढ़ाई में गरम करके कम से कम सौ ग्राम एक साथ तेल डाल दीजिए आप। सौ ग्राम में हम फ्राई करके और सब्ज़ी बना लेते हैं, अच्छा बनता है और बहुत ही tasty. आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं आप डाल सकते हैं। सौ ग्राम का अगर आधा के जी का कटहल के सब्ज़ी और थोड़ी आलू मिक्स करके बना रहे हैं तो। और हमने ये कटहल को एक एक पीस करके देखिए अच्छे से डाल दिया है और इसको थोड़ा ब्राउन होने देते हैं। अच्छे से ब्राउन होना है तभी हम इसको निकालेंगे। तेल हमारा गर्म था और गैस का ना फ्लेम ज़्यादा हाई भी नहीं और ज़्यादा लो भी नहीं, मीडियम साइज़ में रखना है। और ये हमारा कटहल अच्छा तरह से ब्राउन हो गया है, हम निकाल देंगे इसको प्लेट में एक। और जो भी है और भी था जो हम डाल के उसको भी फ्राई करके निकाल दिया। और थोड़ी आलू को भी थोड़ा सा हम हल्का ब्राउन करके फ्राई करके निकालेंगे। और उसके बाद इसे क्या करेंगे, क्योंकि ना आलू तो ऐसे ही उबला हुआ है, थोड़ी सी हल्के हाथों से इसको चलाएंगे, नहीं तो चम्मच से चलाएंगे, नहीं तो पलटे से चलाएंगे तो ये उसी में मैश हो जाएगा। इसीलिए इसको ये एक आप चाहिए तो थोड़ा थोड़ा करके आलू डालिए, हमने तो एक साथ जो था वो डाल दिया है। और एक एक करके उसको देखिए मैंने कितना अच्छे से एक एक करके चला रही हूँ। और थोड़ी थोड़ी कोई कोई आलू मेरा ब्राउन दिख रहा है, ब्राउन हो गया है।
और थोड़ी देर एक मिनट हमने ब्राउन करने के बाद से देखिए हमने प्लेट में और कटहल और आलू दोनों को फ्राई करके हमने निकाल दिया और निकाल के रख दिए हैं। और जो तेल बचा था ना, हम फिर दोबारा उसमें ऑयल नहीं डाले हैं, उसी में हमने जीरा डाला और ये थोड़ी सी दो पत्ते जो तेज़ पत्ते के थे वो डाले। उसके बाद जो कट करके जो ओनियन रखे थे ना प्याज को, उसको हमने डाल दिए। बड़ा साइज़ के प्याज था, दो प्याज यूज़ हुआ है इसमें कटहल में, क्योंकि प्याज से ही ज़्यादा अच्छा बनता है कटहल की सब्ज़ी। इसको jackfruit भी बोलते हैं इंग्लिश में। और ये देखिए हमने प्याज को चलाते हुए हल्का थोड़ा ब्राउन करेंगे इसको मिक्स करते हुए। और जो हरी मिर्च है ना, वो तो हम ऐसे ही थोड़ा सा डाल रहे हैं फ्लेवर के लिए, नहीं तो सूखा मिर्च होने से सूखा मिर्च डालिए। और ये जो गरम मसाला था ना, वो भी हम इसमें तड़के में ऐड कर देंगे, हल्का फ्राई होते रहेगा और उसका टेस्ट अलग ही आता है। को ये आप लोग चाहिए तो गरम मसाला बाद में भी ये करके डाल सकते हैं कूट के, लेकिन मैं ऐसे ही डाल दिया तड़के में एक बार ऐसे भी टेस्ट अच्छा लगता है तड़का में भी डालने से। खड़ा ही डाला है मैंने, कूटा नहीं है उसको। और उसके बाद से जो हमने इसको प्याज को जो चला चला के थोड़ा सा ब्राउन करेंगे ना, उसके बाद जो ब्राउन हो जाएगा तब हम जो अदरक लहसुन का कूट के रखे हैं, पेस्ट नहीं बनाना है, उसको कूटना है। कूटने में ना टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और उसका फ्लेवर ना बहुत माने tasty होता है। और जो हम पेस्ट बना देते हैं ना अदरक लहसुन का, वो वो भी ठीक है, पर ये कूटने में ज़्यादा टेस्ट आता है। और आप आप लोग का अपने औसत ये उसके अनुसार आप लोग पेस्ट बनाइए या कूटिए, पर अदरक लहसुन आप डालने के बाद हमने मिक्स किया और उसके बाद से हमने स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल दिया। नमक डालने के बाद से हम इसको मिक्स करेंगे और देखिए हमारा प्याज ना हल्का हल्का ब्राउन हो गया है। और ये जो हमने प्याज को पी, एक पीस के भी रखा था, पीसने का प्याज का क्या है ना कि थोड़ी सी ना ग्रेवी हमारा ना थोड़ी गाढ़ा होता है और अच्छा लगता है, tasty लगता है। नहीं तो ऐसे हम दो प्याज तो एक साथ काट के भी फ्राई कर सकते हैं, तो उसमें क्या है ना हमारा ग्रेवी ना पतला ही रहता है और पीस के डालने से हमारा ग्रेवी थोड़ा सा ठीक होता है और अच्छा लगता है। और ये जो हम मसाले एक साथ रखे थे ना, जो पाउडर वाला, वो हमने डाल दिया। आप लोग चाहिए तो खड़ा मसाला है तो उसको थोड़ा सा ड्राई करके और मिक्सी में पाउडर बना के भी आप डाल सकते हैं अगर आपके पास पाउडर वाला नहीं है तो। और देखिए हमने जो प्याज का मॉइस्चर था ना, उसी से मिक्स करें मसाले को। अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि मसाला ही इसमें मेन है फ्राई करने का और अच्छे से फ्राई होना चाहिए। और ये जो हमने टमाटर रखा था उसको भी हम इसमें डाल दिए।
अब डालने के बाद से क्या है ना कि अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम पाँच मिनट हम अच्छी तरह से इसको मिक्स चलाते हुए करेंगे। और पानी भी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, जो टमाटर डाले हैं ना उसी का जो कटोरी में जो चिपका हुआ उसी से हमने आधे कटोरी पानी डाला है इसमें। अब इसी में हम मसाले को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। दोबारा पानी इसमें ऐड नहीं करेंगे। और चलाते हुए और इसको ढकते हुए हम थोड़ा पाँच से दस मिनट तक हमारा मसाला अच्छी तरह से पकना चाहिए, क्योंकि मसाला ही मेन है इसमें अच्छे से फ्राई होना। अगर मसाला कच्चापन ज़्यादा रहता है और हम मिक्स करते हैं तो टेस्ट नहीं आता है। और ये देखिए हमारा हमने ढक के मसाले को थोड़ा फ्राई किया और ये देखिए कितने अच्छे से थोड़ा फ्राई हो गए हैं। और फिर भी हम इसको दो मिनट और फ्राई करेंगे ताकि हमारा ना, क्योंकि सब्ज़ी तो हमारा फ्राई ऑलरेडी है और मसाला को ही अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। उसके बाद से हम हल्का ही पानी डाल के, क्योंकि हम सूखा बना रहे हैं, हम पूड़ी के साथ बना रहे हैं खाने के लिए। और आप लोग किसी चीज़ के लिए अगर चावल के साथ, रोटी के साथ जिस चीज़ से खाना है ना तो आप उसके हिसाब से ग्रेवी रख सकते हैं। और हम देखिए मसाला को फ्राई किए हैं तो उसमें हम ना पहले थोड़ा कटहल और आलू जो फ्राई करके रखे, ये हम इसमें थोड़ा मिक्स करके चलाएँगे। उसके बाद हम देखेंगे कितना पानी हमको ये करना। पहले हम ज़्यादा पानी डाल देंगे ना तो वो ज़्यादा ये ग्रेवी हो जाएगा। तो इसीलिए आपको कैसे ग्रेवी रखना है उसके हिसाब से आपको ये, अगर ज़्यादा ग्रेवी रखना है तो आप पहले पानी ऐड कीजिएगा मसाले में, और मसाले के बाद, मसाला खोलने के बाद से आप डालिएगा कटहल और को। और अगर सूखा आपको थोड़ा सा ग्रेवी बनाना है ना तो आप मसाले में ये आलू और कटहल को अच्छे तरह से डाल के मिक्स कर दीजिएगा। और मिक्स करके थोड़ा सा एक मिनट ऐसे ही मिक्स करते रहिए। उसके बाद से देखिए कि कितना इसमें हम पानी डाल सकते हैं हमारे कितनी ग्रेवी के लिए। और हमने एक ना मीडियम साइज़ के गिलास से सिर्फ एक गिलास हमने पानी ऐड किया है, ताकि हमारा मसाला और ये कटहल और आलू ये अच्छे से मिक्स होके और पक जाए बढ़िया से। पका हुआ तो ऑलरेडी है, पर मसाला का ना जो भी अगर थोड़ा बहुत कच्चापन होगा ना, वो अच्छे से खोलते हुए पक जाएगा। और हमको हल्का ही ग्रेवी चाहिए, ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए। और ये देखिए हमने मिक्स कर दिया, देखने में देखिए ना कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये हम थोड़ा ढक दिए कम से पाँच से दस मिनट तक। और उसके बाद देखिए हम निकाले हैं तो देखिए कितने अच्छे से हमारा ग्रेवी अच्छे से तैयार हो गया और सब्ज़ी भी। और मसाला और ये पकने का एक देखने का ट्रिक है ना कि जब अच्छे से मसाला पक जाता है ना तो उसका जो आयल होती है ना वो ऊपर आ जाता है। तो आप समझ जाइएगा कि हाँ हमारा सब्ज़ी ऑलरेडी बन के रेडी हो रहा है। और आ, आपको अगर ज़्यादा पानी हो गया है तो सुखाना है तो आप पाँच मिनट और भी डाल ये टाइम ले लीजिए थोड़ा सा उसको सुखाने के लिए। और देखिए हमने एक प्लेट में सर्व कर दिया इसको। देखिए कितनी tasty और मज़ेदार लग रहा है। अगर आपके पास फ्रेश धनिया है तो वो भी डाल दीजिएगा। हमारे पास नहीं था, सूखा वाला था तो इसीलिए मैंने नहीं डाली। और सर्व कर दीजिए, आप अपने फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। और एक बार ज़रूर ये Recipe ट्राई कीजिएगा। और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much आप लोगों को।